आज मैं आपको लेकर चल रही हूँ ग्रीस के एक बहुत ही पॉपलर टोरिस्ट डेस्टिनेशन मिट्योरा में आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बोलिएगा मिट्योरा से काफी नजदीक पढ़ता है कला बाका और वही पर हमने एक रिजोर्ट में रात गुजारी काफी अच्छा रिजोर्ट था और वहां से मुश्किल से 16 किलोमेटर की दूरी पर मिट्योरा है तो अब हम अमेलिया होपिल में हम रुके थे ये होटल एक रिजोर्ट की तरह था बहुत ही खुबसूरत अब हम जा रहे हैं ये हमारी बत प्यार है अब हम जा रहे हैं मिट्योरा जहां पर बहुत सारे रॉक पॉरिस्ट कह सकते हैं और वहां पर बहुत मठ है मिट्योरा की ये खड़ी चट्टाने 5000 साल पुरानी है नवी शताबदी में यहां पहली बार भिक्षु आये थे और उन्होंने यहां उपर में ऐसे इसाई मठ बनाए इन मठों तक जाने के लिए आपको काफी सीड़िया चड़नी होती है कई जगह तो रास्ते इतनी कठिन है कि आप जाने का सोच भी नहीं सकते इस इलाके में एक दो नहीं बलकि कई सारे इसाई मठे हैं मेट्योरा एक ऐसी जगह है जो कि रॉक फॉरेस्ट और मोनेस्ट्री के लिए जाना जाता है यह मोनेस्ट्री जो है इसाई धर्म के हैं और बहुत से पुराने जो इसाई धर्म के गुरु हैं वो सब यहां रहा करते थे मेट्योरा के कई चर्च को हमने अंदर जाकर भी देखा और अंदर से भी इनकी बनावन बहुत भवे थी लकड़ी और पत्थरोंस को जोड़कर इन मठों को बनाया गया था बहुत ही भवे खुबसूरत अध्भुत नजारा देंगे लाल यह है मेट्योरा यहां पर ठंड काफी जादा है तीन डिग्री टेंपरिचर है आज हमने कम कपड़े पहने क्योंकि फैल हमें गर्मी लगरी थी लेकिन यहां पर वाकर ही थन्ड जादा है आप एक सकते हवा तेख चल रही है और सब लोग धन्से काप रहें लेकिन यह जगह इतनी अच्छी है कि हम इसको इंजोई कर लेकि जब भी आप ग्रीस आते हैं तो सेंटोरिमी और मैक और दूसरे आइलाइंड्स पे इमच जाए आप में तो अलग तरह की जगह है जहां आप गर्मी के मौसम में आते हैं तो यहां पर वेदर ऐसा ही होगा और भी अच्छा होगा अभी तो बहुत थंड हैं बट पिर भी हम आपने इस जगह को इंजॉइ किया है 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 बहुत ही सुन्दर जगह है यहां आके लग रहा है कि आप दूसरी दुनिया में आ गया है अपने पेंडोरा देखा होगा उचे उचे पत्थड है उची उची शिलाएं है और इसके उपर मॉनेस्टरी बनी हुई है आप देख सकते हैं बहुत ही अद्भूद बहुत ही खुपसूरत नजारा है इंडिया से जब आये तब तो हमने वहां की एक सब्से पॉपलर ट्रेवल एजंसी हैं लेकिन उन्होंने यहां पे एक लोकल ट्रेवल एजंसी को गॉंडेक किया और इन्होंने हमारा टूर कराया यह है गो टूर्स है और हुमारा टृप निंडियु अत्छा रहा है दो दिन के लिए ईनके साथ है यह भस से हमें लेकर आई हैं और इसमें इंडिया से भी लोग हैं इंडिया की फैमिली है इनराइज मेरा बेंग है लोग है उस्टेटान के लोग है तो यह भी अपने आपने अच्छा अनुभव है हमें केडला की फैमली मिली जो जो की अब कटर में रहते हैं उनसे हमारी अच्छी फ्रेंडशिप हो गई है इसके अलावा हमें अ माम लोह से मिलते हैं उनसे बातचीत करते हैं और एक अच्छे दोस बन जाते हैं इस तरह के ट्रिप में ग्रीज के टूल्स डेस्टिनेशन्स ही नहीं वहां की कैट्स भी बहुत फीमस हैं वहां जहां भी जाईए आपको कैट्स नजर आएंगी मिठ्योरा में भी हमें धेर सारी कैट्स दिखीं कंट्री ऑफ कैट्स की की हैलो यह किसी बिली है जो बहुत खां लग़ी है मुझे भी लग़ी है और हम दोनों ही दूप में बैटे हैं चाहे कोई आए जाए हमें फर्ग नहीं पाटना को कि यह एक बिल्ली है इसको इतनी ठन लग रही है कि इसने बस यह धूप में बैठी कि मेट्योरा और डेल्फी घूमने के बाद अब हम वापस एथेंस जा रहे हैं कल हमारा एथेंस का ट्रिप होगा एथेंस में जो भी मॉनुमेंट्स हैं जो भी म्यूजियम है वो हम देखेंगे इधर दो दिन हमने मेट्योरा और डेल्फी देखा करीब यह जो है जगर एथेंस से चार-पाच घंटे की दूरी पे हैं और हमारा वन नाइट स्टे था कलंबाका में एमीलिया रिजॉर्ट में हम ठहरे थे जो की बहुत ही लावेश और अच्छा स्टे था बढ़िया था उमीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा ग्रीस के अभी कई और टूरस्ट डेस्टिनेशन बाकी हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बढ़िए नहा हुआ उर में होगा ऑाया का झाल तरक अगक हैं हमारा ये ये लावेशifs और की को भी है लावेशन अपैं होगा